हेलो फ्रेंड्स नमस्कार आपके अपने चैनल जैवालाजी में आपका स्वागत है अगर आप इस चैनल पर पहली वार विजीट कर रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब करना मत हो लिए ताकि मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके आज हम बनाएंगे कान सबसे बहले हम बनाएंगे यहांपर बारह जैन एक, दो, त्रीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दो, ग्यारे, बारह जैन बनाने के बाद एक चैन और बनाएंगे, अब एक चैन स्किप करेंगे और दूसरी चैन की यह वाला एक धागा उठाईगे और ऐसे अपना फंदा बना लेंगे अगली चैन की अंदर फिरसे एक धागा उठाया और इस तरह से फंदा उठा लिया है यह दिखिए अगली चैन के अंदर फिर से एक एक धागा उठाएंगे और एक चैन के अंदर एक फंदा बना लेंगे यह दिखिए दो, चार, छे, आठ, दस, और बार है यह दिखिए 12 चैन बनाने के बाद एक चैन स्किप करेंगे और अगली चैन में इसे फंदा ऐसे बुन लेंगे एक चैन के अंदर एक फंदा बुन देवे इस तरह से चैन का एक धागा में उठाना है और इस तरह से फंदे बनाने है यह देखिए फिर से दो फंदे एक साथ ऐसे बुने इससे दो फंदे इस तरह से हमें दो दो बर के फंदे बुन लेने हैं यह देखिए सारे फंदे हमने बुल ले अब यह एक फंदा हमारी करोशिय के अंदर रह गया अब हमें फिर से यह वाला यहां पर नहीं बनाना है यह वाला जो हमारा धागा है इस धागे को हम उठाएंगे ऐसे और इसमें से ऐसे फंदा बुल लेंगे आगे वाला धागा यह देखिए ऐसे उठाया और ऐसे बुल लेंगे यह देखिए इस तरह ऐसे एक धागे में से एक फंदा बुनते हुए सारे फंदे उठा लेंगे हम सोरी ऐसे ने बनाना है ऐसे बनाने के बाद अब हमें पाइजामे में डोरी डालने के लिए मोरिया बनानी है तो ये वाला जो धागा है दोनो धागों के बीच से हम ऐसे डालेंगे हुख और ऐसे बनेंगे फिर से ये बला धागा छोड़ दिया और दोनों धागों के बीच से ऐसे पूरी चैन उठानी है ये जो बीच में हमारी चैन बन गी है चैन के नीचे से हम ऐसे हुप डालेंगे और एक चैन के नीचे से एक ऐसे बुनते जाएंगे फंदे अपने फंदे हम गिन लेते हैं यह देखिए 2, 4, 6, 2, 4, 6, 8, 10 और 11 11 फंदे होने के बाद यह जो 2 धागे हमने यहाँ पर बुने थे एक साथ इनमें से लास्ट वाला एक धागा हम ऐसे उठाएंगे और इसमें से ऐसे बुन लेंगे तो यह हमारे 12 फंदे हो गए पूरे अब हमी यहाँ पर दूसरा कलर अटैज करना है इस धागे को हम यही पर कट कर लेंगे और यहाँ पर दूसरे कलर का धागा इसके साथ अटैज कर लेंगे इस तरह से नोट लगा लेंगे और एस्टाद आगा कट कर लेंगे यह दिखे कट करने के बाद दू धागे हम एक साथ बुनेगे ऐसे य से दू धागे बुनेगे ऐसे करके दू धागे करके साड़ी धागे हम बुल लेंगे तो यह हमारे सारे फंदे बुनने के बाद अब इसी धागे से यह वाला जो फंद धागा है यह तेखिए इस धागे के निचे से यह से फंदा बुनेंगे आगे वाले धागे के निचे से फिर एक धागे के निचे से एक फंदा बुनना है यह शुरू के यहां हमने दो धागे ऐसे एक साथ बुनी थे एक में हमने यह वाला फंदा बुन लिया है अब दूसरे धागे में से भी ऐसे फंदा बुन लेंगे और यह दिखिए 12 फंदे हमारे तयार हो गए है हमें इसी कलर से बनाना है इसलिए हम इसी कलर से ऐसे दो धागे एक साथ बुनेंगे फिर से दो फंदे एक साथ इसी तरह से पुरा रांड कंप्लीट करेंगे यह देखे, इसी तरह से फिर से ऐसे धागा उठाएंगे, इस धागे के नीचे से उख डाला, और ऐसे एक एक धागे के नीचे से एक एक फंदा उठाते जाएंगे यह देखे, एस से अपना डिजाइन है एक रांद यहाँ पे कम्प्लेट हो गया ऐसे ही हमें, धौरांड और कम्प्लेट करने हैं एक तो ये वला हो जाएगा और एक इसके बाद और हो जाएगा तो राउंड कम्प्लेट करके मिलते हैं यह देखे यह हमारे राउंड जारे कम्प्लेट हो गए हैं एक दो तीन ये राउंड कंप्लेट हो गए अब हमें एक टांग बनाने के लिए यहां पर छे फंदे उठाने पड़ेंगे तीन चार पाज और छे छे फंदे उठाने के बाद ये वाली दूसरी टांग के लिए ये वाले फंदे हम छोड़ देंगे और इसे यही से ऐसे बनाएंगे सेम प्रोसेसर रहेगा दो दो फंदे बनते जाएंगे इस तरह से सेम पैटर्न से इस तरह से धागे उठा लेंगे चार और ये दो फंदे एक साथ बने थे इन दोनों पे दो फंदे बन लेंगे इस तरह से इस तरह से और ऐसे बन लेंगे इस तरह से बनने के बाग एक बार और फंदे यासे उठाएंगे ये छे फंदे हमने उठा लिए अब यहां पे हमें दूसरे कलर का दागा टैस करना है और इस दागे को कट कर लेंगे एक्स्ट्र धागा बाद में कट कर लेंगे दूसरे कर दागे यहां पे एक चैन बनाएंगे और धागा थोड़ा लंबा करके कट कर लेंगे ताकि हम बाद में इस की सिलाई कर सकें अब हमें दूसरी टाग यहां से बनानी है तो दूसरे कलर का दागा टैस करेंगे अब हमें नोट लगा लेंगे यहां से हुप डालेंगे और यह बला धागा यहां से बुन लेंगे अगले धागे में इसे एक फंदा इसे बुनेंगे इस तरह से यहां पे भी हम छे फंदे उठा लेंगे शे फंदे उठाने के बाद सेम प्रोसेस रहेगा यह हमें बीच में ना कोई घटाना है ना बढ़ाना है सिदे सिदे चलते जाएंगे फिर से यह से फंदे उठा लेंगे इसी तरह से हम छोटे से छोटे और बड़े से बड़े कानाजी का पैजामा आसानी से बना सकते हैं यह देखिए एक दो और तीन एक दो एक राउंड दोर लगाएंगे और फिर दूसरे कलर का दागा टैज कर लेंगे अब यहां पर दूसरे कलर का दागा टैज करेंगे जैसे यहां पर किया था और इस दागे को कट कर लेंगे इस दो दो दागे फिर से बन लेंगे और एक चैन बनाने के बाद आगा लंबा करके कट कर लेंगे यह देखें इसी तरह का दूसरा पीस मैंने बना के रखा है यह देखिए इन दोनों को हम ऐसे उल्डे रखके यहां से और यहां से सिलाई कर लेंगे और यहां से भी कर लेंगे यह देखिए यह जो हमने यहां पर धागा छोड़ा था इसे हम यहां से हुक को डालेंगे यह बला धागा अंदर साइट कर लेंगे और ऐसे नोट लगा लेंगे और ऐसे बुनेंगे और यह देखिए इस चैन में से डाला और दूसरी साइट के इस चैन में से डाला और ऐसे बुन लेंगे अब आगे वाली चैन में से डालेंगे इसी तरह से स्लिप स्टिश से अठाच करते जाएंगे और यह वाला दागा यह पर कट कर लेंगे और यह वाला दागे हम पीछे की तरफ कर लेंगे एक चैन ऐसे बना लेंगे ताकि यह वाली तागे यहां पर बन जाएंगे और दागा टाइक करके यह वाला दागा हम यहां से निकाल देंगे और इसको पट कर लेंगे इसी तरह से दूसरी तरफ से शिलाई कर लेंगे और बीच से भी ऐसे शिलाई कर लेंगे यह देखे आप इसके बीच से शिलाई कर लेंगे कर लेंगे इस तरह से एक एक चैन के अंदर ऐसे स्लेश्टे से बन करते जाएंगे करते लेंगे इस तरह कर लेंगे झाल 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 ये देखें मारे काना जी का पाजामा बन के त्यार हो गया है अजर आज़ो अधार जारो अगर आपको मेरे वीडियो ची लगी हो तो प्लेश लाइक करिए शेयर करिए सब्सक्राइब करिये सब्सक्राइब करिए थैंक्यो फर वर वर दिंग झाल झाल झाल